नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, सेट प्रैक्टिस करने का मतलब होता है कि एग्जाम के सिलेबस और पैटर्न के आधार पर तैयारी को सटीक और स्ट्रॉन्ग बनाना, साथ में महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन करना जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। ना संघर्ष ना तकलीफ तो खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि व्यायाम मंडल की स्थापना अठारह सौ छियानवे में पुणे में किसके द्वारा की गई थी? तो व्यायाम मंडल की स्थापना किया था चापेकर बंधुओं ने, यानी दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण चापेकर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार विद्यापीठ की स्थापना कब हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है 6 फरवरी 1921 को हुआ था। दोस्तों किसी भी कंपटीशन की तैयारी करने का बेहतर तरीका यह होता है कि जब भी आपके सामने कोई क्वेश्चन आए तो उससे रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट तथ्य है जो अब तक आप पढ़े हैं उस सारे को एक साथ रिकॉल कर लेना चाहिए। जैसे ये विद्यापीठ की स्थापना कब हुई, इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बिहार विद्यापीठ के संस्थापक कौन है? तो गांधी जी है। और बिहार विद्यापीठ है कहाँ? तो पटना में है, ये ध्यान रखना है। और इसके पहले कुलपति बने थे मजहरुल हक और पहला प्राचार्य हुए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1817 ईस्वी का पाइक विद्रोह निम्न में से किस स्थान पर हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ओडिशा में हुआ था। ठीक है, संथाल विद्रोह कहाँ हुआ था? झारखंड में हुआ था। एक मोपाला विद्रोह का पूछा जाता है तो मोपाला विद्रोह केरल में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने 1875 ईस्वी में कोलकाता में इंडियन लीग की स्थापना की थी? इसका करेक्ट आंसर है शिशिर कुमार घोष ने किया था। अब शिशिर कुमार घोष से एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जाता है ना कि जो अमृत बाजार पत्रिका के संस्थापक कौन है? तो शिशिर कुमार घोष है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मुगल बादशाह ने इजारा प्रणाली की शुरुआत की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है जहांदार शाह ने किया था। अब देखिए कल मैंने बताया था कि जहांदार जब भी आपके सामने आए तो ये जरूर ध्यान रखना है कि जहांदार है ना, यानी जहां जाता है दारू पीता है, यानी कि इसे लंपट मूर्ख कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुस्तक अठारह सौ सत्तावन निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है सुरेंद्रनाथ सेन ने लिखा था। ठीक है, और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन से जो पूछा जाता है कि the Indian war of independence पुस्तक के लेखक कौन है? तो बी डी सावरकर है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान दिल्ली घोषणा पत्र कब जारी किया गया था? तो ये जारी हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, तो ऑप्शन में है नहीं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ई। उन्नीस सौ उनतीस से एक चीज़ ध्यान में आ जाना चाहिए कि लाहौर अधिवेशन कब हुआ? उन्नीस सौ उनतीस में। अब पहली बार स्वराज की मांग कब किया गया था? उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष उन्नीस सौ सोलह में भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है इसकी स्थापना किए थे थोंडो केशव कर, ये धोंडो केशव कर्वे, ठीक है, धोंडो केशव कर्वे ने भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ एक ये है कि अगर नाम पूछा जाए कि वो विश्वविद्यालय कौन सा है, भारत की पहली महिला विश्वविद्यालय कौन सा है, तो उसका नाम है श्रीमती नाथीबाई दामो दामोदर ठाकरसी महिला विद्यापीठ। ये है मुंबई में है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन कि महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू की मुलाकात पहली बार कब हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है लखनऊ अधिवेशन में हुआ था, ठीक है। अब यहाँ लखनऊ अधिवेशन से एक चीज़ याद आना चाहिए कि लखनऊ समझौता हुआ था 1916 में ही। जैसे कि अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि कांग्रेस का पहली बार विभाजन कब हुआ, कांग्रेस में फूट कब हुई थी, तो 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था। वो नरम दल और गरम दल का अलग हुआ था, ठीक है। और यही फिर 1916 में लखनऊ में फिर दोनों का मिलन हुआ था, यानी उसे लखनऊ समझौता के नाम से जाना था, जाना जाता है 1916 में। और इसको यहाँ ये भी रिलेट कर लीजिए कि गांधी जी और जवाहरलाल नेहरू की मुलाकात पहले हुई थी लखनऊ अधिवेशन 1916 में, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडिया डिवाइडेड पुस्तक किसने लिखी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लिखा था, ठीक है। अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की दो तीन और पुस्तक महत्वपूर्ण है जो कि ध्यान रखना है, पूछा जाता है। जैसे एक इंडिया डिवाइडेड हो गया और है महात्मा गांधी और बिहार पुस्तक के लेखक कौन है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। और एक है चंपारण में सत्याग्रह, ये पुस्तक का लेखक भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के लिए पहला संवैधानिक सुधारों पर श्वेत पत्र किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है साइमन कमीशन के द्वारा तैयार किया गया था। अब साइमन कमीशन जैसी आज दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए कि साइमन कमीशन भारत कब आया था, 1928 में आया था। साइमन कमीशन का विरोध किस लिए हुआ था? क्योंकि इसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। और साइमन कमीशन का विरोध का नेतृत्व किसने किया था? तो लाला लाजपत राय ने किया था, जिसे लाठी की चोट खाने से बाद में इनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहायक गठबंधन प्रणाली के उपयोग को किसने तैयार और परिपूर्ण किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है लॉर्ड वेलेजली। सिंपल क्वेश्चन है कि सहायक संधि का जनक किसे माना जाता है? तो लॉर्ड वेलेजली को माना जाता है, ये ध्यान रखना है। और बंगाल का शेर, शेर किसे कहा जाता है? तो लॉर्ड वेलेजली को कहा जाता है। एक क्वेश्चन है इसी तरह कि बंगाल टाइगर किसे कहा जाता है? तो वो बिपिन चंद्रपाल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हंटर कमीशन की रिपोर्ट में किस क्षेत्र पर विशेष बल दिया गया था? तो प्राथमिक शिक्षा पर यह विशेष बल दिया गया था, ये ध्यान रखना है। और ये हंटर कमीशन आया था कब? अठारह सौ बिरासी तिरासी में आया था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है 1930 में शुरू हुआ था सविनय अवज्ञा आंदोलन। अब 1930 से जितने भी घटना है सबको एक साथ दिमाग में याद करना है तुरंत। जैसे दांडी मार्च कब वो शुरू हुआ तो 1930 में हुआ था। पहला गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 1930 में हुआ था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरे गोलमेज सम्मेलन के समय निम्नलिखित में से कौन भारत का वायसराय था? तो इसका करेक्ट आंसर है लॉर्ड वेलिंगटन था। लॉर्ड वेलिंगटन का कार्यकाल था 1931 से 36, ठीक है। अब दूसरे गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 1931 में हुआ था, ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ये पूछा जाता है कि किस गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया था? तो 1931 के दूसरे गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया था, ये ध्यान रखना है। और 1931 से एक और घटना है ना कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो 1931 में हुआ था, ये ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना पहले हुई थी? तो इसके लिए ईस्वी जानना जरूरी है। जैसे खिलाफत आंदोलन 1919 में हुआ था और गांधी इरविन समझौता 1931 में हुआ था, साइमन कमीशन 1928 में और ये लखनऊ 1916 में। तो सबसे पहले पूछ रहा है तो सबसे पहले कौन? 1916 वाला हो जाएगा लखनऊ समझौता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अस्पृश्यता की बुराई के उन्मूलन के लिए अस्पृश्यता विरोधी लीग की स्थापना किसने की थी? इसका करेक्ट आंसर है महात्मा गांधी ने किया था। अब अस्पृश्यता जैसे आए तो अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 17 में कई बार पूछा गया है। अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद में है? तो 17 में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूदान आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है विनोबा भावे द्वारा शुरू किया गया था। अब विनोबा भावे से एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जाता है कि रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो विनोबा भावे थे, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंग्रेजों के खिलाफ भारतीय नौसेना विद्रोह किस वर्ष में शुरू हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है 1946 में शुरू हुआ था, ठीक है। 1946 में और क्या था? Cabinet mission. नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? अब इसमें कौन सा असत्य है चेक करते हैं। जैसे हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक प्रसिद्ध पूरा स्थल मोहनजोदड़ो था, ये सही है, ठीक है। और हड़प्पा सभ्यता के संबंध में सर्वप्रथम चार्ल्स मेसन द्वारा जानकारी दी गई थी, ये भी सही है। और भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का प्राचीनतम प्रमाण मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ था। और ये डी में है कि हड़प्पा सभ्यता के बर्तनों पर केवल काले रंग से चित्रकारी की गई थी, ये गलत है। देखिए केवल काले ये दिया, ये गलत है, क्योंकि वो चित्रकारी जो था काला और लाल दोनों से किया जाता था, तो इसका गलत हो गया ये डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस वेद में वर्ण शब्द का पहली बार उल्लेख मिलता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऋग्वेद में मिलता है। ठीक है, ऋग्वेद के दसवें मंडल में ना के पुरुष सूक्त में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र शब्द का उल्लेख है। ठीक है, एक क्वेश्चन डायरेक्ट ये पूछा जाता है कि किस मंडल में शूद्र का उल्लेख है, तो ध्यान रखना है ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त, पुरुष सूक्त में शूद्र शब्द का उल्लेख है। यानी सिंपल में समझिए कि चारों का, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य या शूद्र, ये चारों का उल्लेख है ना दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजधानी को पाटलिपुत्र से वैशाली किसने स्थानांतरित किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है शिशुनाग ने किया था। ठीक है, अब यहाँ एक दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे पाटलिपुत्र की स्थापना किसने किया था? तो उदयन किया था। और BPSC में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया? तो शेरशाह ने बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त काल के दौरान अदालतों की भाषा क्या थी? यानी गुप्त की भाषा क्या थी? सिंपल क्वेश्चन है, गुप्त की भाषा थी संस्कृत। ठीक है, इसे याद ऐसे रखना है, गुप्त संस्कृत, ऐसे मतलब कि जो वॉइस है ना इसे रिलेट कर लेना, गुप्त संस्कृत, गुप्त संस्कृत। देखिए कोई मेरे मित्र कहेंगे कि गुप्त प्राकृत ये भी तो एक जैसा है, तो इसका भी तोड़ है। देखिए गुप्त में आधा अक्षर आ रहा है ना, पो आधा अक्षर आ रहा है, तो आधा अक्षर किस में आ रहा है? संस्कृत में या तो प्राकृत में? तो संस्कृत में आ रहा है ना, गुप्त संस्कृत, तो आधा लेटर इसमें आधा सो देखिए यहाँ आ रहा है ना, तो गुप्त संस्कृत, गुप्त की भाषा हो गई संस्कृत। और एक क्वेश्चन मुगल काल की पूछा जाता है, मुगल काल की भाषा क्या थी? तो मुगल काल की भाषा फारसी है। इसे ऐसे याद रखना है, दोस्त लोग को मजाक में बोलते हैं कि मुहा फाड़ देंगे, यानी मुगल काल की फारसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हर्षवर्धन प्रशासन के बारे में गलत कथन का चयन करें। तो देखिए राजा अंतिम न्यायाधीश होता था, ये सही है। और हर्षवर्धन की राजधानी है ना कन्नौज थी, ये भी सही है। सती प्रथा प्रचलित नहीं थी, ये गलत है। सती प्रथा हर्षवर्धन, हर्षवर्धन की प्रशासन में आम बात थी, ठीक है, यानी ये कहना इसका गलत है। और दास प्रथा प्रचलित था, ये सही है, यानी इसका आंसर हो गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम मानव जीवाश्म भारत की किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ है? तो नर्मदा घाटी से प्राप्त हुआ, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26, प्रसिद्ध नाटक मृच्छकटिकम किसने लिखा था? तो इसका करेक्ट आंसर है शूद्रक ने लिखा था, ठीक है। और ये पाणिनि क्या, किसका लेखक है मालूम? अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? पाणिनि। और महाभारत, भगवत गीता, वेद, ये सब का लेखक है वेद व्यास। और कालिदास है रघुवंशम, और एक दो पुस्तक और है रघुवंशम, और ध्यान में नहीं आ रहा है तो ये कालिदास की पुस्तक है रघुवंशम, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गुजरात में चालुक्य वंश की स्थापना किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मूलराज प्रथम ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है नयनार कौन थे? तो नयनार शैव संप्रदाय के हैं ना समर्थक थे। नयनार मतलब भगवान शिव और उनके अवतारों के प्रति समर्पित थे, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने जिल ए इलाही की उपाधि धारण की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है बलबन ने किया था। बलबन से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि रक्त और लौह की नीति किसने अपनाया था? तो बलबन ने अपनाया था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुलाम वंश का अंतिम सुल्तान कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है कैकुबाद था। गुलाम वंश का संस्थापक कौन है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक। लेकिन गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक पूछे तो इल्तुतमिश से, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि औरंगजेब के आदेश पर किस सिख गुरु को फांसी दी गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है गुरु तेग बहादुर को फांसी दी गई थी। ठीक है, देखिए क्या है कि मुगल काल के दो शासक दो सिख गुरु को हत्या करवा दिया था। ठीक है, तो दोनों को एक साथ यहाँ समझना है। जैसे औरंगजेब तेग बहादुर की हत्या करवाया था, ठीक है, और एक गुरु अर्जुन देव की भी हत्या करवाया था। किसने करवाया था? तो जहांगीर ने करवाया था। तो देखिए मुगल काल में पहले आता है औरंगजेब से पहले आता है जहांगीर, ठीक है, शासक में, ठीक है, तो जहांगीर हत्या करवाया था। उसी तरह सिख गुरु में पहले आता है, पांचवें गुरु थे गुरु अर्जुन देव, तो जो पहले आया उसको पहले हत्या करवाया था, यानी कि जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव की हत्या करवाई और औरंगजेब गुरु तेग बहादुर की हत्या करवाया था। गुरु तेग बहादुर कौन? नौवें गुरु थे, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले हुई थी? तो इसे जानने के लिए सबका ईस्वी जानना जरूरी है। जैसे खानवा का युद्ध 1527 में हुआ था, ठीक है, और घाघरा का 29 में हुआ था, 1529 में, और कन्नौज उनचालीस में, पंद्रह सौ उनचालीस और चौसा चालीस, ठीक है। तो इसमें क्या है, सबसे पहले कौन हुआ? तो सबसे पहले हो जाएगा खानवा का युद्ध 1527 में हुआ था। देखिए ये जो कन्नौज की लड़ाई और चौसा की लड़ाई, ये दोनों को याद करिए ऐसे सिंपल में। देखिए ये दोनों लड़ाई है ना, ये हुमायूं और शेर शाह शेर शाह सूरी के बीच हुआ था, ठीक है। इसे ऐसे याद रखिए, चौक बोलिए, चौक है ना, यानी कि कन चौक, यानी कि ये उल्टा हो गया, ठीक है। चौसा की लड़ाई जो हुआ ना उनचालीस में हुआ था, ठीक है, और कन्नौज की लड़ाई जो है वो चालीस में हुआ था। तो इसे ऐसे याद रखिए, चौक है ना, तो चौक मतलब हो गया चौसा की लड़ाई और कन्नौज की लड़ाई, चौक पंद्रह सौ उनचालीस चालीस, ऐसे सीरियल में याद भी रहेगा, कंफर्म, कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। चौक यानी उनचालीस चालीस में चौसा की लड़ाई और कन्नौज की लड़ाई हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में किस फिल्म को फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया? तो इसका करेक्ट आंसर है आर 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 को, है ना, ट्रिपल आर को, ठीक है। लेकिन अगर पूछा जाए कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला तो द कश्मीर फाइल को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईआईटी संस्थान द्वारा समुद्र की लहरों से बिजली बनाने के लिए सिंधुजा नामक ओशियन वेव एनर्जी कन्वर्टर विकसित किया है? तो ये की, विकसित किया था आईआईटी मद्रास ने, लेकिन ऑप्शन में है नहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा ई, ठीक है। आईआईटी मद्रास ने ये सिंधुजा कन्वर्टर विकसित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा उपग्रह नासा और इसरो द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है? तो संयुक्त रूप से विकसित हुआ था, उसका नाम था निसार, ठीक है, N I S A R, NISAR. देखिए ऑप्शन में कभी भी आएगा, ऐसे करके ध्यान रख करके याद कर लीजिए। ये देखिए यहाँ एन से नासा और I S यानी इसरो, नासा और इसरो का जो संयुक्त विकसित हुआ था उसका नाम था, उपग्रह का नाम निसार, ठीक है, नासा इसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ तो इसका आंसर हो गया ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत अंडर 19 महिला क्रिकेट टीम ने फाइनल में किस टीम को हराकर पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ई है, क्योंकि ये जो महिला क्रिकेट टीम है ना फाइनल में इंग्लैंड को हराया था, तो इंग्लैंड ऑप्शन में है नहीं, तो आंसर हो गया ई, इंग्लैंड को हराया था। अब देखिए भारत अंडर 19 ये जो फाइनल विश्व कप हुआ ना, इसका पहला संस्करण हुआ, कहाँ हुआ? दक्षिण अफ्रीका में हुआ, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसे वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 दिया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है आलिया मीर को दिया गया था, ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। अब वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब आया ये पूछा जाता है, 1972 में आया, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फरवरी 2023 में रक्षा क्षेत्र के एशिया के सबसे बड़े एयर शो एरो इंडिया के चौदहवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है बंगलुरु में किया गया था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2023 में चुनाव आयोग ने बिहार के स्टेट आइकॉन किसे नियुक्त किया है? तो ये किया है मैथिली ठाकुर को, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार का चौथा कृषि में रोड मैप कब लागू हुआ? तो ये लागू हुआ था 1 अप्रैल 2023 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2023 में किस देश ने भीषण ऊर्जा संकट के बीच राष्ट्रीय आपदा घोषित किया? तो राष्ट्रीय आपदा घोषित किया था किस देश ने किया था? इसका करेक्ट आंसर है दक्षिण अफ्रीका ने किया था। दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति कौन है? Cyril Ramaphosa. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का दूसरा एवं बिहार का पहला वानिकी कॉलेज किस जिला में खोला गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है मुंगेर में खोला गया है। ठीक है, अब एक क्वेश्चन ये आता है कि भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिला में है? तो मुंगेर में है, ये ध्यान रखना है। भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य मुंगेर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीति आयोग द्वारा भारत में पहली बार आकलित बहुआयामी निर्धनता के संदर्भ में देश के किस राज्य में बहुआयामी निर्धनता का स्तर सर्वाधिक है? तो इसका करेक्ट आंसर है बिहार। देखिए, किस राज्य में बहुआयामी निर्धनता का स्तर सर्वाधिक है? तो बिहार है। लेकिन सबसे भारत का सबसे गरीब राज्य बिहार नहीं है। ठीक है, सबसे गरीब राज्य छत्तीसगढ़ है, फिर झारखंड, फिर मणिपुर, फिर अरुणाचल प्रदेश और पांचवें नंबर पर बिहार है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के विकास के लिए विश्व का सर्वोत्तम सम्मान यीदान पुरस्कार 2022 निम्नलिखित में से किसे दिया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है रुक्मिणी बनर्जी को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 45, 45 में है कि she is a change maker योजना निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा शुरू किया गया था। अब करंट अफेयर में एक क्वेश्चन आएगा कि राष्ट्रीय महिला आयोग का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो रेखा शर्मा, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तरुण भारत संघ नामक समूह संबंधित है, तो इसका करेक्ट आंसर है कि पुरानी झीलों को पुनर्निर्मित करने से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है इटली में। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इटली की राजधानी रोम है, रोम में यह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन है? तो इसका आंसर है रॉबर्ट पियरी। ठीक है, अब एक क्वेश्चन देखिए, ये उत्तरी ध्रुव वाला है। अब एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहले व्यक्ति कौन थे? तो इसको ऐसे समझिए, देखिए दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला तो एमुंडसेन है। ठीक है, इसको ऐसे समझिए कि देखिए साउथ पर पहुंचने वाला कौन है? एमुंडसेन। ठीक है, और उत्तरी ध्रुव यानी नॉर्थ पर पहुंचने वाला कौन है? ये पियरी। ठीक है, पियरी, पी से पियरी। देखिए इसको ऐसे याद रख लीजिए, इसको ये क्या बन गया? सांप बन गया ना, एस ए एन पी, यानी साउथ पर एमुंडसेन और नॉर्थ पर पहुंचने वाला पियरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस रंग के प्रकाश का पौधों द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है नीला एवं लाल का तीव्र अवशोषण होता है। ठीक है, और एक क्वेश्चन ये है कि पौधों में कौन सा वर्णक पाया जाता है? तो पौधों में क्लोरोफिल नाम का वर्णक पाया जाता है, हरे रंग का होता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों की कोशिकाओं में कार्बोहाइड्रेट का संचय किस रूप में होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है स्टार्च के रूप में होता है। देखिए यहाँ ध्यान दीजिए कि पौधों की कोशिकाओं में, पौधों की कोशिकाओं में कार्बोहाइड्रेट का संचय होता है स्टार्च के रूप में। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जंतुओं की कोशिकाओं में कार्बोहाइड्रेट का संचय किस रूप में होता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में होता है, ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन ये आता है कि पौधों की कोशिकाओं की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, तो सेल्यूलोज की बनी होती है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरे पादप में उपस्थित अवर्णी लवक ल्यूकोप्लास्ट का कार्य है, तो इसका करेक्ट आंसर है खाद्य संग्रहण में सहायक होता है। ठीक है, देखिए पौधों में ना तीन प्रकार के लवक पाए जाते हैं, ठीक है, अवर्णी लवक, वर्णी लवक और हरित लवक। अवर्णी लवक जड़ में पाया जाता है, वर्णी लवक ये फल फूल तथा बीज में पाया जाता है, और हरित लवक पत्तियों में पाया जाता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मूत्राशय में पाए जाने वाली पेशी है, इसका करेक्ट आंसर है अरेखित पेशी पाया जाता है। मूत्र का पीएच मान कितना होता है, छः। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोकोफेरल किस विटामिन का रासायनिक नाम है, तो इसका करेक्ट आंसर है टोकोफेरल का विटामिन ई का रासायनिक नाम है, तो विटामिन ई तो ऑप्शन में है नहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं। देखिए विटामिन मुख्यतः छः है, ठीक है, A B C D E K. अब इसके बारे में अलग अलग आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। अभी तो टेकोफेरल के बारे में पूछा है तो विटामिन ई का है, अब विटामिन ए का नाम क्या है, बी का नाम क्या है, ये पूछा जाएगा आपसे, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है, तो सबको एक साथ एक बार यहाँ देखते हैं, ठीक है। देखिए विटामिन ए, ठीक है, इसका रासायनिक नाम है रेटिनॉल, बी का है थायमिन, सी का है एस्कॉर्बिक एसिड और विटामिन डी का है कैल्सीफेरोल, ठीक है, कैल्सीफेरोल, और विटामिन ई का है टोकोफेरोल, ठीक है, और विटामिन के का है फिलिक्विनिन, फिलिक्विनिन, ठीक है। अब देखिए इसे याद कैसे रखना है, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ याद इसे कैसे आसानी से रखना है। देखिए इसको ऐसे बोलना है, रथ एक टोफी, रथ पर एक टोफी, ठीक है, पर को साइलेंट रखना है, ठीक है, पर को साइलेंट रखना है, रथ पर एक टोफी। अब रथ से हो गया देखिए रेटिनोल, थायमिन और एक यानी कि एस्कॉर्बिक एसिड और कैल्सीफेरोल, रथ एक और टोफी टोकोफेरोल, फिलोक्विनिन। अब जैसे पूछा था ऑप्शन में क्वेश्चन में कि टेकोफेरोल किसका नाम है, तो देखिए ये चार पहले रथ एक हो गया, तो हमको मालूम है कि ए बी सी डी का नाम है रथ एक और ई और के का नाम है टोफी, ठीक है, यानी कि टोफी यानी कि ई, विटामिन ई का टोकोफेरोल नाम है। तो ऐसे याद रहेगा हमेशा आपका, रथ पर एक टोफी, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54, 54 में है कि एड्स रोग निम्न में से किसके कारण होता है? तो एचआईवी के कारण होता है, ठीक है। अब एड्स रोग का जांच किससे किया जाता है? एलिसा टेस्ट है, ये ध्यान रखना है। और कभी-कभी है ना, ये वो जो एड्स है, एड्स का फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, तो ये ध्यान रखना है कि एड्स का फुल फॉर्म हो गया acquired immunodeficiency syndrome. Next question है कि मनुष्य की आमाशय की दीवार से स्रावित होती है, तो इसका करेक्ट आंसर है आमाशय से, आमाशय से स्रावित होती है जठर रस, ठीक है, जठर रस स्रावित होती है। और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि आमाशय में कौन सा अम्ल पाया जाता है, ठीक है, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, ये ध्यान रखना है, ठीक है, H C L. Next question है वृक्क की रचनात्मक इकाई क्रियात्मक इकाई है, तो वृक्क का है, इसका आंसर है नेफ्रॉन, ठीक है, वृक्क यानी किडनी, किडनी की इकाई हो गया नेफ्रॉन। और एक इसी तरह है कि तंत्रिका तंत्र की इकाई क्या है, तो न्यूरॉन है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उड़ते हुए विमान की ऊंचाई किस यंत्र से मापी जाती है, तो इसका करेक्ट आंसर है अल्टीमीटर से मापा जाता है, ठीक है। और ए मीटर से विद्युत धारा की तीव्रता मापा जाता है, और बैरोमीटर से ये वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है, और कैलोरीमीटर से ऊष्मा की मात्रा मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत का अर्थ है, तो इसका करेक्ट आंसर है कि ऊर्जा का ना तो सृजन किया जा सकता है और ना ही विनाश होता है, ठीक है। एक चीज़ ये ध्यान रखना है, ऊर्जा सिद्धांत का नियम ये है। अब एक क्वेश्चन ये पूछा गया था कि ऊर्जा का जो दशांश नियम है ना, किसने दिया था? दशांश नियम होता है ये कि अगले, हर अगले स्तर में ऊर्जा का क्षय होता है, अगले स्तर पर ऊर्जा का 10% है ना, 10% ही पहुंचता है, ये ध्यान रखना, ये 10% पहुंचता है, ये नियम किसने दिया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये लिंडमैन ने दिया था, ये ध्यान रखना है, लिंडमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डिग्री सेल्सियस तथा फ़ारेनहाइट स्केल के मध्य संबंध को दर्शाया जा सकता है, तो देखिए डिग्री सेल्सियस, फ़ारेनहाइट और केल्विन, ये तीनों के बारे में ये सूत्र भी पूछा जाता है और इसको निकालने के लिए भी पूछा जाता है, तो एक ध्यान रखना ये, देखिए इसका तीनों का रिलेशन जो होता है सी बटा फाइव, ये लिख लीजिएगा, ये निकालने में भी देगा आपको, केल्विन में कुछ दे दिया तो अगर सेल्सियस में निकालना है तो इससे आप आसानी से निकाल सकते हैं। सी बाय फाइव, फिर होता है F minus thirty two by nine equal to K minus two seven three by five, ठीक है। तो इसमें पूछा है कि सेल्सियस और फ़ारेनहाइट, तो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में संबंध ये है, है ना, ऑप्शन नंबर सी, ये ध्यान रखना है, इसको आप लिख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायुमंडलीय मापी के पाठ्यांक में अचानक गिरावट निम्नलिखित में से किसका संकेत है? तो इसका करेक्ट आंसर है तूफानी मौसम का संकेत है। ठीक है, अचानक गिरावट तूफानी मौसम का है और धीरे धीरे जब नीचे आता है तो वर्षा की संभावना होती है और धीरे धीरे जब ऊपर उठता है तो साफ मौसम की संकेत है। ऐसे समझिए फिर से एक बार, देखिए अचानक गिरता है तो तूफानी मौसम और धीरे धीरे नीचे आता है तो वर्षा की मौसम। देखिए यानी कि नीचे जब आता है ना तो एक निगेटिव इफेक्ट है, यानी कि तूफानी मौसम आ गया और वर्षा की संभावना हो गया जब नीचे आ रहा है, लेकिन जब धीरे धीरे ऊपर उठता है तो साफ मौसम एक पॉजिटिव चीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि की चाल का विभिन्न माध्यमों में आरोही अवरोही क्रम बताइए। तो ध्वनि का चाल सबसे अधिक ठोस में होता है, ठीक है, उसके बाद होता है द्रव में, ठोस उसके बाद द्रव और सबसे कम होता है गैस में। तो इसका आंसर हो जाता है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत का उत्तम चालक है, तो विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है चांदी, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 63 कि सिल्वेनाइट निम्न में से किसका अयस्क है? इसका करेक्ट आंसर है सोना का अयस्क है। देखिए एक सिल्वेनाइट है, एक केल्वेनाइट है, ये दोनों सोना का प्रमुख अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रासायनिक रूप से शुष्क बर्फ क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं होगा ना जिसमें ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। हर कंपटीशन के एग्जाम में ना ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड क्या है? एक शुष्क बर्फ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी तत्व के परमाणु में अधिकतम कक्षों की संख्या कितनी होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है सेवन, सात होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सभी निष्क्रिय गैसों की संयोजकता कितनी होती है? तो निष्क्रिय गैस की संयोजकता जीरो होती है, यह ध्यान रखना है। अच्छा, निष्क्रिय गैस या तो नोबेल गैस कौन कौन है? तो है हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन और जेनॉन और रेडॉन। ठीक है, इसे याद ऐसे रखना है, हे ना अगरकर के जीरो रन, हे ना यानी हीलियम नियॉन, अगरकर के यानी argon, krypton, zero run, xenon, radon. Next question है कि मधुमक्खियों एवं चींटियों के डंक में निम्न में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये पाया जाता है फॉर्मिक अम्ल, लेकिन फॉर्मिक एसिड ऑप्शन में है नहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा ई। ठीक है, ये जो एस्कॉर्बिक एसिड है, एस्कॉर्बिक अम्ल आंवला, संतरा, अनानास में पाया जाता है। साइट्रिक अम्ल नींबू, संतरा और कई खल खट्टे फलों में पाया जाता है। और ऑक्जेलिक अम्ल जो है ये पाया जाता है पालक और टमाटर में। और एसिटिक अम्ल सिरका में पाया जाता है। ये क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है, एसिटिक अम्ल सिरका में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और चींटी वाला भी ज़्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परम शून्य ताप का मान कितना होता है? तो इसका मान होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोनोजाइट किस धातु का अयस्क है? तो ये थोरियम का अयस्क है, ये ध्यान रखना है। मोनोजाइट थोरियम का अयस्क है। थोरियम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है बताइए तो? तो है केरल, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से रोल गोल्ड का संगठन है, तो इसका करेक्ट आंसर है तांबा 90% और एल्युमिनियम 10%, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्यूटेन का रासायनिक सूत्र है, तो ब्यूटेन का रासायनिक सूत्र है option number A C four H ten. Next question है 72 कि वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत निम्न में से कौन शामिल है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि प्रेस की स्वतंत्रता भी शामिल है और प्रदर्शन एवं विरोध का अधिकार भी और मौन रहने की स्वतंत्रता ये शामिल है, लेकिन ये हड़ताल का अधिकार ये नहीं है। तो यानी 1 2 3 option number D. Next question है संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि राज्य न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करेगा? तो कार्यपालिका का न्यायपालिका से पृथकन ये है अनुच्छेद 50 में, ठीक है। अनुच्छेद से क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए ध्यान रखना है। अनुच्छेद 42 में क्या है? ये है प्रसूति हित लाभ, और 45 में है कि बच्चों को 6 वर्ष पूरी होने तक देखभाल और शिक्षा प्रदान करना, और अनुच्छेद इक्यावन में है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में आम चुनाव किस सिद्धांत पर आधारित है? तो प्रादेशिक प्रतिनिधित्व प्रणाली पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य सरकार के संबंध में स्थानीय सरकार किसका प्रयोग करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है प्रत्यायोजित प्राधिकार का प्रयोग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश से ली गई है? तो समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, और ऑस्ट्रेलिया से और क्या लिया गया है? प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया से लिया गया। प्रस्तावना वाला हालांकि ये अमेरिका से लिया गया है, लेकिन भाषा अगर पूछे तो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसे विधि के समक्ष समानता से छूट प्रदान की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है राष्ट्रपति को। देखिए अनुच्छेद 361 के अंतर्गत राष्ट्रपति और राज्यपाल को विधि के समक्ष समानता से छूट प्रदान की गई है। और विधि के समक्ष समानता जो किस अनुच्छेद में है? तो 14 में है, ठीक है। और विधि के समक्ष समानता जो है किस देश से लिया गया? ब्रिटेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम का अधिनियम कब अधिनियमित किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है 15 जून 2005 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र सभा के अनुसार बाल अधिकार के अंतर्गत निम्न में से कौन सा अधिकार नहीं दिया जाता है? बाल अधिकार में शुद्ध पेयजल, समुचित जीवन स्तर और शिक्षा ये दिया जाता है, विवाह ये नहीं दिया जाता है। इसका आंसर हो गया डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 80 निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता पर बल दिया? तो यानी सिंपल है कि गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया था? तो पांचवीं पंचवर्षीय योजना में, ये ध्यान रखना है। और पांचवा पांचवीं जो पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल है उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लघु उद्योगों के लिए उच्चतम वित्त निकाय कौन सा है? तो लघु उद्योगों के लिए सिडबी, ठीक है ना, small industry development bank of India, ठीक है। ये सिडबी का मुख्यालय कहाँ है? तो लखनऊ में है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार सरकार द्वारा प्रस्तावित बजट 2023-24 में सर्वाधिक खर्च निम्नलिखित में से किस मद पर किया जाएगा? तो शिक्षा पे किया जाएगा, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी जलधारा प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है? तो हम्बोल्ट, हम्बोल्ट की जो धारा है ना, ये प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है। और बाकी जो ये बेंगुएला और फोकलैंड और लेब्राडोर, ये है अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पाद का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? तो सबसे अच्छा स्रोत है जल विद्युत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की दशकीय वृद्धि पर दर कितनी है? भारत की दशकीय वृद्धि दर कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है 17.7%, ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन ये है कि भारत में पहली बार जनगणना कब हुआ? तो 1872 में हुआ था पहली बार जनगणना लॉर्ड मेयो के समय में, ठीक है। लेकिन भारत में पहली बार नियमित जनगणना कब से शुरू हुआ? तो ये 1881 से शुरू हुआ नियमित, जब से क्या 10-10 साल के बाद रेगुलर अब होने लगा जनगणना। ये हुआ था लॉर्ड रिपन के समय से शुरू 1881 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस एक के उत्पादन में भारत विश्व में अग्रणी है? तो दूध का उत्पादन भारत में सबसे ज़्यादा होता है, दूध का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इको मार्क क्या है? तो इको मार्क है कि जो पर्यावरण के अनुकूल कोई उत्पादक होता है ना, उसे इको मार्क लेवल दिया जाता है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पर्यावरण अनुकूल उपभोक्ता उत्पादन को नाम पत्रित करने की योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी उत्तर एवं दक्षिण भारत के बीच पारंपरिक सीमा बनाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है नर्मदा नदी। नर्मदा नदी क्या है? उत्तर और दक्षिण भारत के बीच एक सीमा बनाती है। अब नर्मदा नदी से एक क्वेश्चन आया था पीछे कि सर्वप्रथम मानव जीवाश्म भारत की किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ है? तो नर्मदा घाटी से प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 89, भारत का वह कौन सा स्थान है जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर मिला है? तो इसका करेक्ट आंसर है इन कन्याकुमारी के पास मिलता है, ठीक है, कन्याकुमारी तमिलनाडु में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो ये जो नाथुला दर्रा है, ये दर्रा है, ठीक है, ये सिक्किम में है, अरुणाचल प्रदेश में नहीं है। ऐसे याद रखना है, दो दर्रा है महत्वपूर्ण सिक्किम में, नाथुला और जिलेपला, इसे याद रखना है। ना जय सिक्किम, ना जय सिक्किम यानी नाथुला जिलेपला सिक्किम में है। बाकी ये सब सही है। देखिए इसका आंसर पहले ये हो गया। और ये लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में ये सही है, रोहतांग हिमाचल प्रदेश में ये सही है, पालघाट दर्रा केरल में ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तटरेखा सबसे लंबी है? तो गुजरात की तटरेखा सबसे लंबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नदियों में से दक्षिण की गंगा किसे कहा जाता है? देखिए एक होता है दक्षिण की गंगा, एक होता है दक्षिण गंगा। तो दक्षिण की गंगा जब की लग जाएगा तो कावेरी ठोक देना बस, कावेरी। और दक्षिण गंगा पूछेगा तो गोदावरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? देखिए मिट्टी को है ना, ये नाइट्रोजन से भरपूर करने में सहायक होता है जितने भी दलहनी दलहनी फसल होता है वो सब। तो इसका यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा मटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो सहारा मरुस्थल है। ये कहाँ है? तो उत्तरी अफ्रीका में, ठीक है। अगर पूछा जाए कि भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है तो थार मरुस्थल है राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस देश में पंपास घास का मैदान है? तो अर्जेंटीना में पंपास घास का मैदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैव विविधता के संदर्भ में निम्न में से कौन सा क्षेत्र हॉट स्पॉट माना जाता है? तो इसमें से आंसर है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। लेकिन अगर ऑप्शन में पश्चिमी घाट भी दिया रहेगा ना तो वो भी आंसर होता है। जैव विविधता क्षेत्र जो है पश्चिमी घाट में भी पाया जाता है, पश्चिमी घाट को सह्याद्री भी कहा जाता है। अब रही बात जैव विविधता यहाँ आया तो विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? 22 मई को मनाया जाता है, ये ध्यान रखना है। और जैव विविधता अधिनियम कब आया? तो इसी 22 को है ना, दो और दो को थोड़ा दूर कर देना है और दो जीरो बैठा दीजिए, यानी कि जैव विविधता अधिनियम आया था 2002 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित महाद्वीपों में किसमें देशों की संख्या अधिकतम है? तो इसका करेक्ट आंसर है अफ्रीका में। देखिए सबसे ज़्यादा देशों की संख्या अफ्रीका में, लेकिन अगर पूछा जाए सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है तो एशिया महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित वृक्षों में कौन पारिस्थितिकी मित्र नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है यूकेलिप्टस। देखिए यूकेलिप्टस क्या है ना, अत्यधिक जल ग्रहण करने की वजह से ना ये पारिस्थितिकी मित्र इसे नहीं माना जाता है, और इसे है ना जो वृक्षों का है ना आतंकवादी भी कहा जाता है। यानी कि इसको ये जहाँ इसको लगा दीजिएगा ना इस पौधे को, तो आसपास जितने भी पौधे उसको होने नहीं देगा, सारा जल यही सोख लेता है और वहाँ का मिट्टी का जल स्तर बहुत नीचे चला जाता है। तो इसका आंसर हो गया था यूकेलिप्टस। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99, निम्नलिखित ऊर्जा में से कौन सी जैविक मात्रा में सर्वाधिक उपयोग की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है सौर ऊर्जा का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है जैविक मात्रा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित ईंधनों में से कौन सा न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? यानी पर्यावरण की दृष्टि से सबसे अच्छा ईंधन कौन सा है? हाइड्रोजन है। ठीक है, अब हाइड्रोजन से दो तीन क्वेश्चन है कि आपको पूछा जाता है और दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए। जैसे सबसे हल्की गैस कौन सा है? हाइड्रोजन। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? हाइड्रोजन को। ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा कौन सा गैस पाया जाता है? हाइड्रोजन। सूर्य में सबसे ज़्यादा कौन सा गैस है? हाइड्रोजन। तो ऐसे ध्यान रखना है दोस्तों। इस तरह सटीक 100 एमसीक्यू होता है समाप्त। पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि जगदीशपुर के राजा कौन थे, तो इसका करेक्ट आंसर है बाबू कुंवर सिंह। और आज का क्वेश्चन है कि बिरसा मुंडा के गुरु कौन थे, इसका आंसर आप कमेंट में दीजिएगा और कोई भी डाउट हो तो कमेंट में पूछिएगा। जय हिंद दोस्तों।